एवरीवन, नमस्कार। My name is Mithilesh, Target Academy के ऑनलाइन चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। My dear, आज हम बात करने वाले हैं ट्रिग्नोमेट्री के बारे में, trigonometric function के बारे में बात बात करने वाले हैं, trigonometric function के बारे में, त्रिकोणमितीय फलन के बारे में आज हम बात करने वाले हैं my dear. तो सबसे पहले हमारे दिमाग पे ये सवाल बनता है, what is trigonometry, ये त्रिकोणमिति होती क्या है। बिल्कुल लाइव हो चुके हैं हम लोग, किसी भी तरह कोई दिक्कत नहीं है, लाइव हो चुके हैं। बिल्कुल हमको एंजॉय करते हुए चीज़ों को सीखना है, पूरे क्लास को बिल्कुल एंजॉय करते हुए सीखना है my dear. हम लोग लाइव हो चुके हैं। आज हम बात करने वाले हैं इन trigonometric function के बारे में, त्रिकोणमितीय फलन के बारे में। तो सबसे पहले हमारे दिमाग पे सवाल उठता है, what is trigonometry, ये त्रिकोणमितीय होती क्या है। ट्रिग्नोमेट्री, ये ट्रिग्नोमेट्री होती क्या है और इसके अंदर जो trigonometric function होता है उसके बारे में आप किस आइडिया पे डीलिंग करते हो, इन तमाम ऑब्जर्वेशन के बारे में हम बात करने वाले हैं आज के लेक्चर में। तो my dear, trigonometry की बेसिक डेफिनेशन जो होती है, तीन एंगल या तीन साइड के आइडिया पे डिफाइन एक ऐसी ज्योमेट्री जिस पे स्टडी करके जब आप पूरे यूनिवर्स को मेजर करने की एबिलिटी जिस कॉन्सेप्ट के तहत आप सीखते हैं उस कॉन्सेप्ट को आप ट्रिग्नोमेट्री कहते हैं। My dear, सबसे पहले तो आप राइट एंगल ट्रायंगल देख रहे हैं, उसमें आपको तीन एंगल दिख रहे हैं, तीन साइड दिख रही हैं। इन तीन साइड और तीन एंगल के आइडिया पे जो ज्योमेट्री फ्रेम होगी उसको आप ट्रायंगल बोलोगे, और जो ट्रायंगल बनेगा यहाँ पे वो ट्रायंगल होगा राइट एंगल ट्रायंगल, और राइट एंगल ट्रायंगल बोलो तो एक एंगल 90 डिग्री के बराबर होना चाहिए और बचे हुए दो कोणों का जो सम होना चाहिए 90 डिग्री के बराबर होना चाहिए। क्लियर है my dear? तो अब तो बात हो गई राइट एंगल ट्रायंगल की, उसके एंगल्स की। अब इसी आइडिया पर हम इस कहानी को समझते हैं। तो सबसे पहले जब मैं राइट एंगल ट्रायंगल बना रहा हूं तो 90 डिग्री की जो सामने की साइड है इसको मैं हाइपोटेनस कह दूंगा, और थीटा के सामने की साइड को मैं परपेंडिकुलर कह दूंगा, और जिस पे 90 डिग्री और थीटा बेस्ड होगा, आधारित होगा, इसको मैं बेस आधार कह दूंगा। क्लियर है my dear? अब इसके बाद आपके दिमाग पे ये सवाल उठता है कि हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर और बेस के बीच में आप रिश्ता समझानो समझाइए सर। तो हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर और बेस के बीच में रिश्ता को डिफाइन करने के लिए पाइथागोरस नाम के साइंटिस्ट का डिस्कशन आता है, पाइथागोरस थ्योरम के नाम से। इन्होंने बताया था my dear कि हाइपोटेनस का जो स्क्वायर होता है परपेंडिकुलर के स्क्वायर प्लस बेस के स्क्वायर के बराबर होता है। ये पाइथागोरस नामक साइंटिस्ट ने डिस्कशन करा था इसका, ये बात अपने दिमाग पे आप रखेंगे। इसके बाद my dear हमारे दिमाग पे ये सवाल उठता है ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज का, जिसको आप टी रेशियोज के आइडिया पे जानते हैं। आज की क्लास एक खूबसूरत तरीके से बढ़ाई जाए, चलाई जाए, तो आप सबसे पहले कमेंट करके चीज़ों को बताएंगे कैसा चल रहा है, कैसा नहीं चल रहा है। बिल्कुल बहुत अच्छा लग रहा है, आशा आप आए और इस तरीके से सपोर्ट करें, ठीक है ना। टी रेशियोज की बात करेंगे तो आपको ट्रिग्नोमेट्री की डीलिंग जो होती है सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज के ऊपर होती है। पहला होता है साइन थीटा, दूसरा होता है my dear cos of theta, तीसरा होता है टेन थीटा, चौथा होता है cot theta, fourth one is sec theta and cosec of theta. Clear है कि नहीं? जब मैं साइन थीटा की बात करता हूं my dear, तो साइन थीटा बराबर होता है परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनस। जब मैं कॉस थीटा की बात करता हूं तो बेस अपान हाइपोटेनस होता है, और जब मैं टेन थीटा की बात करता हूं तो टेन थीटा जो होता है sine theta upon cos theta का रेशियो होता है। साइन थीटा और कॉस थीटा का जो रेशियो होता है उसको आप कहते हैं टेन थीटा। टेन थीटा बराबर होगा my dear perpendicular upon base. अब कॉट जो होता है टेन का रिवर्स होता है, टेन का उल्टा जो होता है कॉट होता है, इसको my dear base upon perpendicular आप लिख लोगे। और सेक थीटा जो होता है my dear cos का रिवर्स होता है, तो इसको आप हाइपोटेनस अपान बेस लिख लोगे my dear. और कॉसेक थीटा जो होता है my dear ये साइन थीटा का रिवर्स होता है, इसको आप हाइपोटेनस अपान परपेंडिकुलर लिख लेंगे। क्लियर भैया? अब इसके बाद आपके दिमाग पे ये सवाल उठता है कि सर ये पाइथागोरस थ्योरम का आपने डिस्कशन करा था राइट एंगल ट्रायंगल के साइड को डिफाइन करने के लिए, क्या इसका यूज करके कोई आइडेंटिटी जनरेट होती है क्या? हाँ बिल्कुल जनरेट होती है, मैं उसी आइडेंटिटी की बात करने वाला हूं यहाँ पे। सबसे पहले my dear जब मैं पाइथागोरस थ्योरम की बात करता हूं, हाइपोटेनस स्क्वायर बराबर perpendicular square plus base square की बात करता हूं। जब मैं पाइथागोरस थ्योरम के अंदर जब हम जब मैं पाइथागोरस थ्योरम में हाइपोटेनस के स्क्वायर से दोनों पक्षों में डिवाइड करता हूं, जब मैं पाइथागोरस थ्योरम में हाइपोटेनस के स्क्वायर से दोनों पक्षों में डिवाइड करता हूं तो मेरे को यहां से एक आइडेंटिटी मिलती है। थोड़ा सा केयरफुल होकर आप देखिएगा, H square upon H square बराबर P square plus B square upon H square. जब मैं केयरफुल होकर देख रहा हूं तो H square upon H square मेरे को वन मिल रहा है और P square upon H square plus B square upon H square मेरे को यहाँ पे मिल रहा है। अब ये वन हो गया, ये पी अपान एच का whole square plus of B upon H का whole square. Clear my dear? जब मैं पी अपान एच को देख रहा हूं तो मेरे को यहाँ पे साइन थीटा की फीलिंग आ रही है, तो यहाँ पे मैं साइन स्क्वायर थीटा लिख देता हूं। और cos up B upon H को देख रहा हूं तो मेरे को कॉस थीटा की फीलिंग आ रही है, मैं यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा लिख देता हूं। तो मैं यहाँ पे देख रहा हूं कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन मेरे को मिल रहा है। ये ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी जो है my dear Pythagoras theorem से निकली हुई है, ये बात अपने दिमाग पर रखेंगे। जब आप पाइथागोरस थ्योरम में जब आप पाइथागोरस थ्योरम में परपेंडिकुलर के स्क्वायर से दोनों पक्षों में डिवाइड करते हैं, बोथ साइड डिवाइड करते हैं, तो आपको यहां से एक दूसरी आइडेंटिटी मिलती है। आप इस पे थोड़ा गौर करके देखिएगा my dear. H square upon P square बराबर P square plus B square upon P square. जब एच अपान पी का आपने स्क्वायर करा और P square upon P square को अलग करा तो आप इस तरीके से क्वेश्चन को लिखने की कंडीशन में आ गए। अब एच अपान पी को my dear आप लिखते हो कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus cot square theta.
तो आपको बता रहे हैं my dear cot cosec square theta की जो वैल्यू होती है one plus cot square theta के बराबर होती है। अगर आप चाहो तो इसको आप लिख सकते हो cosec square theta minus cot square theta बराबर वन। इसी तरीके से एक आइडेंटिटी और हम डिस्कस कर लेते हैं यहीं पे। जब आप पाइथागोरस थ्योरम में देखिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा केयरफुल हो के आप लोग, जब आप पाइथागोरस थ्योरम में my dear base के स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो आपको यहाँ से एक आइडेंटिटी मिलेगी सेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus tan square theta, tan square theta. इन आइडेंटिटी का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है NDA के पेपर्स के अंदर। डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाएंगे, अगर आपके कॉन्सेप्ट दुरुस्त है तो फिर आप इजीली क्वेश्चन को कर पाएंगे। क्लियर my dear? आइए हम बात करते हैं इसके आगे। अब हम बात करते हैं किस किस तरीके से क्वेश्चन में इसका यूज होता है। सबसे पहले यदि मैं बात करता हूं sine square theta plus cos square theta बराबर वन की, तो मैं यहां पे साइन स्क्वायर थीटा को one minus cos square theta भी लिख सकता हूं। यहां से मैं कॉस स्क्वायर थीटा को one minus sine square theta भी लिख सकता हूं। ठीक है भैया। अब इसके बाद my dear एक बात और देखिएगा, यदि मैं दूसरे आइडेंटिटी की बात करूं one plus tan square theta बराबर सेक स्क्वायर थीटा आपको दिखाई दिया था। इसको अगर मैं चाहूं तो लिख सकता हूं sec square theta minus tan square theta बराबर वन। इसको अगर मैं चाहूं तो लिख सकता हूं sec theta plus of tan theta in second bracket sec theta minus of tan theta बराबर वन। क्लियर भैया? अगर आपको क्वेश्चन में sec theta plus tan theta की वैल्यू गिवन है तो आप sec theta minus tan theta की वैल्यू उसका रिवर्स करके आप बता सकते हैं। ठीक है ना भैया? अब तीसरी आइडेंटिटी अपने दिमाग पे आप रखेंगे। अगर क्वेश्चन में लिखा है one plus cot square theta, तो इसकी वैल्यू जो होगी my dear cosec square theta के बराबर होगी। और मैं अगर चाहूं तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं cosec square theta minus cot square theta बराबर वन। और इसको मैं चाहूं तो लिख सकता हूं my dear cosec theta plus of cot theta cosec theta minus of cot theta बराबर वन। अब मैं ये महसूस कर रहा हूं my dear कि cosec theta plus cot theta की वैल्यू यदि कुछ गिवन है तो इसका रिवर्स जो होगा cosec theta minus cot theta होगा। ये बात अपने दिमाग पे आपको रखनी होगी। अब आपसे क्वेश्चन कैसे पूछेगा मैं इसकी बात कर लेता हूं। My dear आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछेगा, क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछेगा Sec theta plus tan theta की वैल्यू फोर के बराबर है। Find the value of cos theta. Cos theta का आप मान बताइए। Find the value of cos theta. Question आपसे ऐसे पूछेगा, आप इस तरीके से इसका जवाब देंगे, आप यहाँ पे देखते रहें, ठीक है भैया, और चीज़ों को एंजॉय करते रहें, क्लास को लाइक करते रहें, खूबसूरत अंदाज में क्लास को आगे बढ़ाते रहें, क्योंकि आपकी मोहब्बत इस कारवां को खूबसूरत बनाएगी, अदरवाइज दुनिया में चीज़ें चलती रहेंगी, है ना भैया। चलिए बहुत अच्छी बात है। आप लोग थोड़ा सा बताएं क्या क्या कहानियाँ हैं, कैसे कैसे कहानियाँ करी जाएं, ये आपको बताना पड़ेगा भाई। चलिए बहुत अच्छी बात है, हम लोग लाइव भी हैं, मज़ा आ रहा है। चलिए इस सवाल को सॉल्व करिए। Sec theta plus tan theta की वैल्यू फोर के बराबर है, find the value of cos theta. Find the value of cos theta. तो अभी मैंने my dear आपको बताया कि अगर ये वाला टर्म दिया है sec theta plus tan theta बराबर फोर, तो वेल नोन है, वेल नोन है कि sec theta minus tan theta की वैल्यू वन अपॉन फोर के बराबर हो जाएगी, और आपके सामने ये वाली वैल्यू ऑलरेडी मेंशन्ड है। बस इसको आप सॉल्व करिए, रिजल्ट आपके सामने आ गया। इससे कट गया two times of sec theta, two times of sec theta बराबर four plus one upon four, seventeen upon four. तो यहाँ से my dear sec theta की वैल्यू निकल आई सेवनटीन अपान एट के बराबर। तो यहाँ से आप बताओगे कि सेक जो होता है रिवर्स ऑफ कॉस थीटा होता है, तो इसका उल्टा हो जाएगा कॉस थीटा। तो इस तरीके से आप इसका जवाब देंगे। तो सवालों के अंदर इस तरीके से आपको खूबसूरत अप्रोच देना होगा, तब आप अच्छे अंदाज में क्वेश्चन को कर पाएंगे। क्लियर है my dear? आइए फिर हम आगे बात करते हैं, अगले सवाल की बात करते हैं। आवाज बिल्कुल क्लियर है? आवाज क्लियर है ना? चलिए बहुत अच्छी बात है। वीडियो को लाइक करिए, माहौल थोड़ा सा बने, लोग बाहर के भी देखें। वीडियो को लाइक करना बड़ा जरूरी है, अगर आप लाइक नहीं करेंगे तो माहौल नहीं बन पाएगा। वीडियो को आप सबसे पहले तो लाइक करें। लाइक करने के बाद my dear हम आगे बात कर लेते हैं trigonometric function के बारे में। अब बातें बेसिक हमने कर ली, हमारा क्लास का आज मेन मोटो था कि मैं आपको trigonometric function पढ़ा पाता। Trigonometric function, अब हम उसकी बात करते हैं trigonometric function की, त्रिकोणमितीय फलन की बात करेंगे अब हम डायरेक्टली। तो trigonometric function क्या होता है my dear, हम इसकी बात करते हैं। सबसे पहले ट्रिग्नोमेट्री की डेफिनेशन मैंने आपको दे दी, अब मेरे को बताना है फंक्शन क्या होता है। फंक्शन जो होता है my dear, दो सेट्स के बीच में रिलेशन जहां सेट ए का हर एलिमेंट सेट बी के साथ ईच एंड एवरी कंडीशन में यूनिक इमेज बनाए। ट्रिग्नोमेट्री की बेसिक डेफिनेशन मैंने अभी आपको पीछे दी। फंक्शन की डेफिनेशन होती है my dear, दो सेट्स के बीच में संबंध, एक ऐसा संबंध जहां सेट ए और सेट बी का हर एलिमेंट, फंक्शन की डेफिनेशन होती है दो सेट्स के बीच में रिलेशन जहां सेट ए का हर एलिमेंट सेट बी के साथ ईच एंड एवरी कंडीशन में यूनिक इमेज बनाए, उसे आप बोलोगे कि ये फंक्शन है। ठीक है भैया, सेट ए का हर एलिमेंट सेट बी के साथ ईच एंड एवरी कंडीशन में यूनिक इमेज बनाएगा तो आप बोलोगे कि ये फंक्शन है। ठीक है भैया, अब इसके बाद हम बात करेंगे अब इसके बाद my dear हम बात करेंगे अगले कहानी की, अगले अंदाज की। इसमें हम बात करेंगे डोमेन और रेंज की। तो डोमेन और रेंज क्या होता है हम इसकी बात कर लेते हैं पहले। डोमेन और रेंज क्या होता है, आप सबकी मोहब्बत मेरे को मिलेगी तो खूबसूरत सफर धीरे धीरे आगे बढ़ निकलेगा। आप आइए चैनल को सब्सक्राइब करिए, थोड़ा सा मोहब्बत करिए, समझ रहे हैं ना बात बात। अच्छा, अब इसके बाद trigonometric function के अंदर डोमेन और रेंज की बात करेंगे। सबसे पहले हमारे सामने है फंक्शन। फंक्शन कैसा है? ट्रिग्नोमेट्रिक है। फंक्शन कैसा है? ट्रिग्नोमेट्रिक है। ट्रिग्नोमेट्रिक है तो टर्म क्या कंटेन करेंगे? Sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta और कॉसेक ऑफ थीटा। ठीक है भैया। अब फंक्शन है तो भैया फंक्शन की डेफिनेशन ही होती है, डोमेन और रेंज के आइडिया पे डिफाइन होगा। अगर कोई फंक्शन है और उसका डोमेन और रेंज आपको नहीं पता है तो आप फंक्शन को ऑपरेट ही नहीं कर रहे हो डायरेक्टली। तो सबसे पहले तो आपको sine theta, cos theta, tan theta, sec, cosec और कॉट का डोमेन और रेंज पता होना चाहिए। क्लियर भैया? आइए हम बात करते हैं इसका डोमेन क्या होता है। साइन थीटा का जो डोमेन होता है my dear all real number होता है। दुनिया का कोई भी एंगल आप देंगे तो आपको कोई ना कोई रिजल्ट मिलेगा। रिजल्ट कहां से कहां के बीच में मिलेगा? साइन थीटा की वैल्यू आपको मिलेगी माइनस वन से लेके वन के बीच की। क्लियर भैया? अब मैं कॉस थीटा की बात करता हूं तो कॉस थीटा का जो डोमेन होता है ऑल रियल नंबर और इसका जो रेंज होता है my dear minus one से वन के बीच में होता है। जब मैं टेन थीटा की बात करता हूं तो इसका डोमेन होता है ऑल रियल नंबर और टेन थीटा जो होता है my dear sine theta upon cos theta का रेशियो होता है। आपको फंक्शन का डोमेन डिसाइड करना है उस स्पेसिफिक एंगल पे, उस स्पेसिफिक एंगल पे। तो आपको सबसे पहला काम करना होगा टेन थीटा नॉट डिफाइन होगा कब? जब कॉस थीटा की वैल्यू जीरो होगी। तो सारे रियल नंबर्स में से उस वैल्यू को हटाना है जहां पे कॉस थीटा की वैल्यू जीरो के बराबर होती है। कॉस थीटा की वैल्यू जीरो कब होगी? जब थीटा की value two n plus one pi by two के बराबर होगी। तो टेन थीटा के लिए डोमेन क्या होगा? ऑल रियल नंबर में से आपको हटाना पड़ेगा two n plus one pi by two. Clear है my dear? अब इसका जो रेंज होगा माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट के बीच में लाई करेगा। क्लियर भैया? माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट के बीच में लाई करेगा इसका रेंज। जब मैं कॉट थीटा की बात करता हूं तो कॉट थीटा का जो डोमेन होगा ऑल रियल नंबर और कॉट थीटा जो होता है my dear इसका रेशियो होता है cos theta upon sine theta. और आपको पता है कि साइन थीटा की वैल्यू जीरो कब होती है? जब थीटा की वैल्यू, साइन थीटा की वैल्यू जीरो कब होती है? जब थीटा की वैल्यू एन पाई के बराबर होती है। जब थीटा की वैल्यू एन पाई के बराबर होती है तो साइन थीटा की वैल्यू जीरो के बराबर होती है। बात अपने दिमाग पे आप रखेंगे भाई। तो ऑल रियल नंबर में से आपको एन पाई हटाना पड़ेगा और जो इसका रेंज होगा माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट के बीच का कोई भी रियल नंबर हो सकता है। ये बात अपने दिमाग पे आप रखेंगे। जब मैं सेक थीटा की बात करता हूं तो मेरे को पता है कि सेक थीटा जो होता है Reverse of cos theta होता है। डोमेन होगा ऑल रियल नंबर, और जहां कॉस थीटा जीरो होगा उसी वैल्यूज को हटाना पड़ेगा। और आपको पता है कि कॉस थीटा की वैल्यू जीरो कब होती है, जब थीटा की value two n plus one pi by two के बराबर होती है। क्लियर भैया? कहानी को आगे अंदाज में बढ़ाते हैं और आप लोग की मोहब्बत मिलेगी तो सफर खूबसूरत तरीके से बढ़ेगा। अच्छा, अब इसका रेंज क्या होता है? इसका रेंज होता है माइनस इन्फानाइट से माइनस वन, यूनियन वन से इन्फानाइट। ठीक है भैया। अब कोसेक थीटा की बात आप करोगे तो कोसेक क्या होता है? रिवर्स ऑफ साइन थीटा होता है, और इसका जो रेंज होता है ऑल रियल नंबर में से आपको हटाना पड़ेगा एन पाई को, और इसका रेंज जो होता है एज इट इज वही होता है जो साइन का रेंज है। तो ये बातें अपने दिमाग पे आप रखेंगे। इस तरीके से इस क्लास को हम लोग कर रहे हैं, सीख रहे हैं। अब आपको एंजॉय करना है, चीज़ों को सीखना है और बहुत सारा मज़ा करना है, बहुत सारा मज़ा करना है। ज़िंदगी में जो मज़े बचे हैं वे सारे मज़े करने हैं आपको, क्योंकि जीवन आपका है, आपको अपने हिसाब से जीना है। इतनी कहानियाँ हो चुकी हैं, कहानी हम अगले पेज की स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले डोमेन और रेंज को अपने दिमाग पे आप रखेंगे। इसके बाद माय डियर हम बात करेंगे, अगर आपके सामने कोई फंक्शन ऐसे दिया हुआ है एफ एक्स बराबर sine theta plus of four, find the maximum and minimum value for this observation. इस ऑब्जर्वेशन के लिए मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू आप बताइए। तो कैसे बताओगे माय डियर? आप तभी बता पाएंगे जब आपको इसका डोमेन और रेंज पता होगा, तभी आप इसकी वैल्यू को बता पाएंगे, अदरवाइज आप इसकी वैल्यू को नहीं बता पाएंगे। ये बात अपने दिमाग पे आप रखेंगे भाई, ये बात अपने दिमाग पे आप रखेंगे तभी आप इन चीजों को बता पाएंगे। साइन थीटा की वैल्यू, साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू होती है वन और मिनिमम वैल्यू होती है माइनस वन। साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू होती है वन के बराबर और मिनिमम वैल्यू होती है my dear minus of one के बराबर। तो मैक्सिमम वैल्यू बोले तो वन, वन प्लस फोर करने पे माय डियर आपको मिलेगा फाइव, और मिनिमम वैल्यू बोले तो minus of one, minus one plus four करने पे मिलेगा माय डियर आपको थ्री। तो इस तरीके से आप इस फंक्शन का रिजल्ट बताओगे। क्लियर है भैया? यदि आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछता है एफ एक्स बराबर three sine theta plus four, इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू बताइए। ये जनरली सवाल आपसे पूछे जाएंगे, तो कैसे करोगे आप? सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है। साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू होती है वन के बराबर और मिनिमम वैल्यू होती है माइनस वन के बराबर। आशा, बहुत शानदार क्लास है सर, बहुत बहुत धन्यवाद आशा, आप एंजॉय करते रहे आशा। साइन थीटा की वैल्यू होती है वन के बराबर, साइन थीटा की वैल्यू जब वन है तो यहाँ पे थ्री प्लस फोर कर दिया आपने, मैक्सिमम वैल्यू आपको सात मिलाई। और जब मिनिमम की बात करूंगा तो साइन थीटा की वैल्यू माइनस ऑफ वन होती है, थ्री माइनस ऑफ वन करने पे minus of three plus four, result आपको वन मिलाया। क्लियर है भैया? अब इसके बाद अपने दिमाग पे एक बात और रखिएगा, ये बात यह है कि अगर फंक्शन इस आइडिया पे लिखा हुआ है एफ एक्स बराबर a sine x plus b cos x, b cos x, और इसका आपसे पूछा जा रहा है मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू, इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू आपसे पूछा जा रहा है, तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू जो होती है my dear A square plus B square के बराबर होती है, और मिनिमम वैल्यू जो होती है my dear minus of A square plus B square के बराबर होती है, ठीक है ना। अब मैं क्वेश्चन आपको देता हूं, देखता हूं क्या आप कर पाते हो क्या। क्वेश्चन ऐसे एफ X बराबर three sine x plus four cos x plus four cos x. अब आप, आप, आप बताइए इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू क्या होगा। तो my dear इसका जो मैक्सिमम वैल्यू होगा square root of three square plus four square होगा। आप लोग इसका जवाब दीजिए पहले, तब मैं देखूं क्या बात है। जवाब नहीं दे रहे हैं तो मजा नहीं आ रहा। कमेंट में कुछ लिख ही नहीं रहे हैं, तीन लोग देख रहे हैं और कमेंट में कुछ भी नहीं लिख रहे हैं। ये तो ये तकलीफ की बात है। आप धीरे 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 कारोबार को बढ़ाइए, सब्सक्राइब करिए, तमाम जो चीजें बन रही हैं उसको करिए, तब तो मजा आएगा। मजा नहीं आएगा जब इस तरीके से करेंगे आप लोग। करिए, बढ़िया से काम करिए। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं मैक्सिमम वैल्यू की बात। तो मैक्सिमम वैल्यू my dear यहाँ से three square plus four square आ गई। थ्री स्क्वायर बोले तो नाइन, फोर स्क्वायर बोले तो सिक्सटीन, नाइन प्लस सिक्सटीन करने पर ट्वेंटी फाइव मिलेगा इन स्क्वायर रूट, और इसकी value my dear square root के बाहर फाइव हो जाएगी। और मिनिमम की बात होगी तो minus of five, square root के अंदर क्या करोगे three square plus four square, आपको यहाँ से माइनस ऑफ फाइव मिल जाएगा। आप लोग आइए और एंजॉय करिए भाई क्लास को, पूरा एंजॉय करिए। चैनल को सब्सक्राइब भी करने की अगर हिम्मत आप में है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और सीखिए। IIT JEE और NDA की बहुत बड़ी कोचिंग है, लखनऊ में ये स्थित है। मजा लेना है और आपको सीखना है, बहुत बढ़िया सीखना है। Target Career पीछे लिखा हुआ है, आप देखते रहिए और पूरा सीखिए दबा के। अब my dear हम आगे बात कर लेते हैं। अगर हमारे सामने कोई फंक्शन ऐसे दिया हुआ है एफ X बराबर A sine square theta plus B cos square theta, A sine square theta plus B cos square theta, इसकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू बताइए। इसकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू क्या होगी? तो my dear आप दिमाग पे रखेंगे कि ए, ए और बी में जो वैल्यू बड़ी होगी, ए और बी के बीच में जो वैल्यू बड़ी होगी, ए और बी के बीच में जो वैल्यू बड़ी होगी वही वैल्यू क्या होगी, मैक्सिमम वैल्यू होगी। वही वैल्यू क्या होगी, मैक्सिमम वैल्यू होगी। तो मैं यहाँ दिखा रहा हूं कि ए की वैल्यू बी से बड़ी है, मतलब मैक्सिमम वैल्यू ए है और मिनिमम वैल्यू क्या है, बी है, बी। अब आइए हम सवाल की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन आपको ऐसे दे देगा, एफ X बराबर seven sine square theta plus ten cos square theta. अब आपसे कह रहे हैं कि इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू बताइए, इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू बताइए। तो my dear इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी टेन। क्यों? क्योंकि सेवन और टेन में टेन ही बड़ा है, और मिनिमम वैल्यू क्या होगी, जो छोटा है। खटाखट रिजल्ट आ रहा है। तो ये सब चीजें आपको जाननी है, इस तरीके से आप चीजों को करेंगे। कमेंट बहुत सारे आ गए, मैं थोड़ा सा देख लूं। Aditya Srivastava sir, sir is it eleventh क्या है या NDA का? बेटा अभी मैंने NDA के लिए स्टार्टअप लिया है, NDA का है, आप आए सीखें, NDA के लिए चीज़ें कराई जा रही हैं। इलेवेंथ के लिए भी हम कराएंगे, बिल्कुल क्लासरूम प्रोग्राम में आप वहाँ पे आइए, एंजॉय करिए। आदित्य बिल्कुल आप एंजॉय करते रहें। ये NDA के लिए बेसिकली चल रहा है, NDA के बेसिक ऑब्जर्वेशन जो ट्रिगो के अंदर पॉसिबली पूछे जाते हैं उन तमाम चीज़ों की बात की जा रही है, ठीक है ना। अपने दोस्तों को आप बताएं और एंजॉय करते हुए काम करें। चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा साथ में, जिससे कि धीरे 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 चीज़ें बढ़ती रहें, है ना। चलिए फिर एंजॉय करते रहिए, आगे बढ़ते भाई। अब इसके बाद my dear हम बात कर लेते हैं, एक क्वेश्चन आपको और देता हूँ, देखता हूँ क्या आप कर पाते हैं या नहीं। अगर मैं क्वेश्चन आपको दिया यहाँ पे, एक फंक्शन ऐसे दिया मैंने एफ X बराबर थ्री साइन स्क्वायर थ्री कॉस, एक मिनट रुकिए पहले मैं इसको मिटाता हूँ पहले। हाँ, एफ X बराबर three cos square theta plus five है। आपसे कह रहा है कि इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू बताइए, इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू बताइए। तो कैसे बताओगे भैया? तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू कैसे बताएंगे, मिनिमम वैल्यू कैसे बताएंगे, इसको आप बताइए पहले, उसके बाद कहानी को और खूबसूरत तरीके से आगे बढ़ाया जाएगा, ठीक है ना भाई। तो इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू आप लोग बताएंगे, कैसे आप लोग निकालोगे इसका मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू। बहुत सारे क्वेश्चन मैंने बताया, आप बताइए क्या है। Preeti Verma, hi sir, hi Preeti, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है आप लोग ऐसे जुड़े और क्लास को खूबसूरत तरीके से हम लोग बढ़ाए, है ना। और चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहेंगे, जिससे कि थोड़ा सा मोटिवेशन का लेवल हमारा हाई रहे और ये जो हमने कारवां स्टार्ट करा ये स्टार्टिंग मुकम्मल तरीके से पूरी हो जाए और आप लोगों को सिखाने की जो आखिरी इंतहा तक हम आपको ले जाएं और सिखा पाएँ। सबसे पहला मोटिवेशन ये है कि आप हमारे चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब करेंगे, सपोर्ट करेंगे, Target Career को सपोर्ट करेंगे, ठीक है ना। चलिए फिर एंजॉय करते रहिए, हम लोग आगे बात करते हैं इसके मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू की। यहाँ कॉस स्क्वायर थीटा आपको दिख रहा है, आपको पता है कि कॉस स्क्वायर थीटा की मैक्सिमम वैल्यू होती है वन के बराबर और मिनिमम वैल्यू क्या होगी, जीरो के बराबर होगी my dear. तो मैक्सिमम वाले केस में तो three into one plus five आपने कर दिया, बट मिनिमम केस में three into zero plus five करना पड़ेगा। तो थ्री प्लस थ्री करने पे एट मिला, फाइव प्लस थ्री करने पे एट मिला और यहाँ पे फाइव मिला, तो maximum value five, minimum value eight. ये बातें अपने दिमाग पर रखेंगे। बेसिक ऑब्जर्वेशन ये सब कराए गए हैं, थोड़ा सा मैं आपका क्विक रिवीजन करा रहा हूँ। और आज का लेक्चर जो है पूरा का पूरा ट्रिगो का एक कंबाइंड मर्जर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना भाई। तो ट्वेल्थ के आइडिया पे जो भी है इसका पूरा कंबाइंड मर्जर आपको देखने को मिलेगा आज के लेक्चर में, तो आप चीज़ों को एंजॉय करेंगे, ठीक है भैया। चलिए बहुत अच्छी बात है, हम आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद my dear हम बात कर लेते हैं एक अगले कॉन्सेप्ट की। कॉन्सेप्ट आपका ऐसे होगा, यदि फंक्शन इस आइडिया पे फ्रेम है, एफ एक्स बराबर sine of x into cos of x to the whole power n, to the whole power n, इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू यदि आपको निकालना है, इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू यदि आपको निकालना है तो आप कैसे निकालेंगे? इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू अगर आपको निकालना है तो आप कैसे निकालेंगे भाई? तो my dear एक बात दिमाग पे आप रखिएगा, इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकालना है तो कैसे निकालेंगे, इसके लिए मैं आपको यहाँ पे ऑब्जेक्टिव समझा रहा हूँ। एफ एक्स, एफ एक्स बराबर यहां आपने मल्टीप्लाई करा टू साइन एक्स और कॉस एक्स, आपने साइन एक्स और कॉस एक्स के अंदर टू का कंबाइंड मर्जर करा मल्टीपल के फॉर्मेट में, तो इनडायरेक्टली आपने two to the power n को मल्टीप्लाई करा, तो आपको two to the power n से डिवाइड भी करना पड़ेगा my dear. ये वाला काम कर लोगे आप, जब आप ये काम करोगे तो आपको महसूस हो रहा है कि एफ एक्स बराबर वन अपॉइंट टू के पावर एन निकल आया। अब two sine x into cos x क्या होता है, sine of two x to the whole power n. अब इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू डिपेंड करेगा इस एन के ऊपर। अब आपका जो मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू जो होगा इस डिपेंड करेगा एन के ऊपर। क्वेश्चन के अगर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकालना है तो डिपेंडेंसी क्या आएगी, इस एन की डिपेंडेंसी के ऊपर पूरा का पूरा मामला डिपेंड करेगा कि ये मामला क्या होगा। अच्छा, अब मैं लिखता हूं when, when n is equals to n belongs to odd number, n belongs to odd number and odd number equals to, देखिएगा यहाँ पे क्लियरली देखिए मामला मैं थोड़ा सा क्लियर करता हूं। यहाँ पे देखिए when n belongs to odd number and, and odd number equals to मान लो थ्री है, ऑड नंबर मान लो थ्री है या n belongs to odd number है, या थ्री मत लिखिए, थ्री लिखने से इसका डेरिवेशन प्रूव नहीं करेंगे हम। तो यहाँ पे जो मैक्सिमम वैल्यू होगी my dear, जो इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी ये होगी वन अपॉइंट टू के पावर एन, और ये वैल्यू वन निकल आएगी, और जो इसकी मिनिमम वैल्यू होगी ये वन अपॉइंट टू के power n with negative sign, minus के साथ मिनिमम वैल्यू निकलेगी, है ना। अच्छा, ये बात दिमाग पर रखेंगे। When n belongs to even number, n अगर इवन नंबर है तो मैक्सिमम वैल्यू जो होगी my dear one upon two के पावर एन होगी, और मिनिमम वैल्यू जो होगी जीरो होगी। क्लियर है कि नहीं? ये बात अपने दिमाग पे आप रखेंगे भैया, ये बात अपने दिमाग पे आप रखेंगे, क्योंकि आप कोई भी इवन नंबर यहाँ पर रखेंगे, नेगेटिव वैल्यू दोगे, रिजल्ट आपको पॉजिटिव कर देगा, तो मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू एक जैसी दिखाई देने लगेगी, और दो वैल्यू एक जैसी है तो आपको मिनिमम और मैक्सिमम डिसाइड करना चैलेंजिंग हो जाएगा। उस केस में क्या करोगे, साइन टू एक्स के पावर अगर ऑड है तो आपका minimum minus of one upon two n मिलेगा, और sine two x to the power इवन नंबर है तो आपको उस केस में मिनिमम वैल्यू जीरो मिलेगी, क्योंकि इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, sine two x to the power even number की वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो इस तरीके से आप मैक्सिमम मिनिमम बताओगे। एक क्वेश्चन यहाँ पे देखिए और थोड़ा सा क्लास को समझने की कोशिश करिए। मैं आपसे सवाल देता हूं, फंक्शन ऐसे फ्रेम है, एफ एक्स बराबर sine x cos x to the whole power seven, to the whole power seven. आप बताइए इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू क्या होगा? इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू होगा क्या? कैसे आप बताओगे? इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू आप कैसे बताएंगे, इसको बताइए भैया आप। सक्सेस हब है सर, हाय वंडरफुल सोल, सर मुझे नहीं आ रहा, अच्छे से पढ़ाइए। बिल्कुल अच्छे से पढ़ाया जाएगा, घबराने की जरूरत नहीं है। आशा सर पीडीएफ में समझाइए प्लीज। ये क्लास जो है my dear पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को रिलेट करने के लिए है। अगर माहौल बना तो फिर धीरे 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 क्लासेस खूबसूरत तरीके से बढ़ती चली जाएंगी। आज पूरा का पूरा ट्रिग्नोमेट्री का मर्जर मेरे को देना है। वंडरफुल सोल, खूबसूरत आत्मा जो है सर कमेंट तो पढ़िए, समझाइए, समझिए ही, समझ ही जा रहे हैं आप, समझाए ही जा रहे हैं आप। सॉरी सर कमेंट तो पढ़िए, समझाए ही जा रहे हैं आप। मेरा काम ही है समझाना आज के इस लेक्चर में, है ना भैया। जब हम आपसे कल मिलेंगे तो बखूबी आपको समझाएंगे। हम Target Career इंस्टीट्यूट में पढ़ाते हैं, आप वहां पे आइए, आपको दिल खोल के समझाएंगे, ठीक है ना सर। अरे सर आराम से, बुलेट ट्रेन नहीं बनेगी, बनानी है अपनी। चलिए बहुत बढ़िया, बुलेट ट्रेन नहीं बनेंगे, थोड़ा धीरे रहेंगे, लेकिन बात यह है कि आज मैं चाह रहा हूं कि पूरा का पूरा ट्रिग्नोमेट्री का कंबाइंड जो मर्जर है चैनल पे चला जाए। क्लियर है भैया? यही मेरा सपना है और इसी सपने को रिलेट करके मैं समझाना चाह रहा हूं। जो बच्चे NDA की तैयारी कर चुके हैं, स्पेशली क्लास उनके लिए शेड्यूल्ड है, उनका पूरा कंप्लीटली रिवीजन हो जाएगा। इसके लिए प्लान्ड है भैया। इलेवेंथ का बच्चा है तो उसको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है अगर उसने डोमेन रेंज को, इनका कॉन्सेप्ट को क्लियरली नहीं पढ़ा है तो, क्योंकि मैं इसमें इनवर्स trigonometric function भी जोड़ने वाला हूं, तमाम चीजें करने वाला हूं, तो आपको परेशान नहीं होना है, बिल्कुल आप एंजॉय करते रहेंगे। कई कॉन्सेप्ट एक साथ हैं। बायो नहीं पढ़ाना है, चलो जो भी आप लिख रहे हो लिखते रहो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। वंडरफुल है सर, चलो बहुत बढ़िया बात है, आप जो भी लिख रहे हो बढ़िया है, मजे की बात है। मैं आपके कमेंट को पढ़ने के लिए यहाँ पे नहीं आया हूँ, मैं अपने काम को करने के लिए आया हूँ। आप अच्छा, अगर आप अदब से सीखोगे तो सिखाने में मजा आएगा। और बात यह है कि आज इस क्लास में मेरे को पूरा का पूरा ट्रिग्नोमेट्री का निचोड़ देना है, इसलिए मैंने इस क्ला-, क्लास को शेड्यूल करा है। और NDA का जो एस्पायरेंट है उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल क्लास होने वाली है, क्योंकि हर एक कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे बता दिए जाएंगे एक घंटे के प्रोसेस में, है ना। तो बिल्कुल आपको एंजॉय करते हुए क्लास को करना है।
चलिए बहुत अच्छी बात है, MATHS है तो MATHS हम पढ़ाएंगे आपको बखूबी, आराम से, घबराने की कोई बात नहीं है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। इसके बाद my dear हम बात कर लेते हैं इनवर्स trigonometric function की। इनवर्स, इनवर्स trigonometric function की बात हम करेंगे, थोड़ा कायदे से देखिएगा। मैं चाह रहा हूं कि आज पूरा का पूरा खत्म हो जाए, लोहा वही गर्म है। Inverse trigonometric, trigonometric function, inverse trigonometric function की हम बात करेंगे, प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन की बात करेंगे। तो सबसे पहले हमारे दिमाग पे यह सवाल आता है कि सर इनवर्स trigonometric function क्या होता है। तो इनवर्स trigonometric function क्या होता है my dear, सबसे पहले तो आपको ये दिमाग पर रखना होगा कि एक ऐसा फंक्शन जो बाइजेक्टिव है, एक ऐसा फंक्शन जो बाइजेक्टिव आइडिया पर डील हो रहा है उसको आप बोलोगे इनवर्स trigonometric function. एक ऐसा फंक्शन जो बाइजेक्टिव आइडिया पर डील हो रहा है उसको आप बोलोगे इनवर्स trigonometric function. अब बाइजेक्टिव बोले तो एक ऐसा फंक्शन जो one to one, one to one and onto के आइडिया पे डील हो रहा है, एक ऐसा फंक्शन जो one to one and onto के आइडिया पे डील हो रहा है उसको आप इनवर्स trigonometric function कहोगे भैया। क्लियर है कि नहीं? अब आपके दिमाग पे ये सवाल आता है सर वन टू वन क्या होता है, ऑन्टो क्या होता है, तो जो बच्चा ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा है तो उसको कैसे समझ में आएगा? तो वन टू वन में आइडिया ये होता है कि दो सेट्स के बीच में जब आप रिलेशन स्टेबल कर रहे हो तो सेट ए का हर एलिमेंट सेट बी के साथ जब एसोसिएशन में आ रहा है ना, तो हर एक एलिमेंट की सेट बी में यूनिक मैपिंग मिल रही है, इसको आप बोलोगे one to one. Set A के हर एलिमेंट की सेट बी में यूनिक मैपिंग हो रही है तो आप बोलोगे वन टू वन। और जब सेट बी जिसको आप कोडोमेन कहते हो, कोडोमेन और रेंज की वैल्यू जब बराबर होगी तो फंक्शन ऑन्टो मिल जाएगा, ठीक है ना भैया। तो एक बात समझिएगा, जो सेट ए आपको देखने को मिल रहा है इसको आप कहते हैं डोमेन, इसको आप कहते हैं डोमेन, और सेट बी को आप कहते हैं कोडोमेन, कोडोमेन कहते हैं सेट बी को, और सेट ए की सेट बी में जिसके साथ मैपिंग बनती है इसको आप बोलते हैं रेंज, रेंज। और रेंज बोले तो my dear range इसमें वन टू थ्री आपको देखने को मिल रहा है। तो जब कोडोमेन की वैल्यू रेंज के बराबर होती है तो उस समय फंक्शन ऑन टू ऑपरेट होता है। क्लियर है कि नहीं? ये बातें अपने दिमाग पे आप रखेंगे, ठीक है भैया। चलिए बहुत बढ़िया बात है, चलिए बहुत बढ़िया बात है, बहुत अच्छी बात है। तो trigonometric, इनवर्स trigonometric function की हम लोग बात कर रहे हैं, तो उसमें बाइजेक्टिव फंक्शन का हमने डिस्कशन पूरा का पूरा कर लिया कंप्लीटली। अब इसके बाद हम आपको बताने वाले हैं कि इसका डोमेन और रेंज क्या होता है, किस आइडिया पे आपको देखना है। आइए हम बात करते हैं इसके डोमेन और रेंज की। क्लियर है भैया? चलिए तो माय डियर इसका जो डोमेन और रेंज होगा इसको भी मैं यहाँ पे नोट करा देता हूँ, आप इसको सीखिएगा। फंक्शन इनवर्स trigonometric function का आइडिया पर डील हो रहा है, तो फंक्शन है तो इसका भी डोमेन और रेंज होगा, और इनवर्स इन्वर्टेबल फंक्शन है तो एक बात तो बिल्कुल क्लियर है, cos inverse x, tan inverse x, sec in, cot inverse of x, sec inverse of x and cosec inverse of x। जो आपने वहां पे रेंज में लिखा था उसको एज इट इज आप डोमेन में पेस्ट कर देंगे इनवर्स फंक्शन के अंदर, क्योंकि यहाँ पे जो x देखने को मिल रहा है ये वैल्यू के फॉर्मेट में है और वहां पे जो x था एंगल के फॉर्मेट में लिखा हुआ था। तो आपको मैंने जो पिछले क्लास में पिछले टॉपिक को पढ़ाया था trigonometric function का जो मैंने आपको रेंज लिखवाया था उसको एज इट इज आप यहाँ पे पेस्ट करेंगे। साइन इनवर्स X का जो डोमेन होगा माइनस वन से वन के बीच में लाई करेगा, और कॉस इनवर्स X का जो रेंज होगा माइनस वन से वन के बीच में लाई करेगा, और टेन का जो डोमेन होगा माय डियर ये माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट के बीच में, कॉट का भी माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट के बीच में, और सेक का जो होगा माय डियर माइनस इन्फानाइट से माइनस वन यूनियन वन से इन्फानाइट, माइनस इन्फानाइट से माइनस वन यूनियन वन से इन्फानाइट। अब आपको साइन इनवर्स X का आपको बताना है डोमेन रेंज बताना है, तो इसकी वैल्यू जो होती है my dear minus pi by two से लेके पाई बाई टू के बीच में लाई करती है। क्यों? क्योंकि फंक्शन इन्वर्टेबल फंक्शन है, अगर इससे आप बाहर ले जाएंगे तो एक यूनिक इमेज नहीं बन पाएगी सेट ए के द्वारा सेट बी में, डोमेन की यूनिक इमेज नहीं बन पाएगी, इसलिए आपको रेंज को डिसाइड करना पड़ेगा। क्लियर है भैया? माइनस पाई बाई टू से pi by two sine inverse x के लिए। कॉस के लिए होता है जीरो से पाई के बीच में आपको डिसाइड करना पड़ेगा, और टेन के लिए माय डियर आपको करना पड़ेगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में डिसाइड, और कॉट के लिए करना पड़ेगा जीरो से जीरो से पाई के बीच में डिसाइड, और सेक के लिए माय डियर आपको करना पड़ेगा जीरो से पाई, और आपको एक वैल्यू हटानी पड़ेगी पाई बाई टू, इस पर नॉट डिफाइन होता है sec inverse x. Cosec inverse x के लिए ये करना पड़ेगा माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू, और आपको यहाँ से जीरो हटाना पड़ेगा। क्लियर भैया? तो ये बातें अपने दिमाग पर रखेंगे, इसी स्पेसिफिक इंटरवल में जाके आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छी बात है, आप लोग क्लास को एंजॉय करते रहें। मेरा मकसद था कि आज की क्लास में पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट दे दिया जाए। बहुत अच्छी बात है। ये दुनिया है, इस दुनिया में कुछ बुरे लोग जरूर होंगे, अगर बुरे लोग ना रहें तो फिर इसका एग्जिस्टेंस नहीं होगा। बहुत अच्छी बात है, आप लोग अच्छा करते रहें, एंजॉय करते रहें। आज की क्लास को हम यहीं पे राउंड ऑफ करते हैं, कल आपसे फिर मिलेंगे।